नमस्कार आप सभी को विश्व पर्यावरंड डिवस वर्ल्ड एन्वार्मेंट डे की हार्दिक शुपकामनाय और बढ़ाई जैसा कि हम कई वर्षों से देख रहे हैं कि दिल्ली, NCR और देश के सभी राज्यों में ग्लोबल वामिंग, क्लाइमेट चेंड, पॉल्यूशन, स्मॉग इतियादी के विशाल संकट हम सभी के सामने उबर के आ रहे हैं मैं अगर अपनी बात करूँ, मेरा जन्म दिल्ली में हुआ, मेरा लालन पोशन, परवरिश पढ़ाई, सभी दिल्ली में हुई मुझे अच्छे से याद है अपना बच्पन, कि जब हम रात को देखते थे तो आसमान नीला और साफ दिखता था महां सितारों को देखके हम अपनी कलपनाओं की रचना करते थे लेकिन आज एक मा होने के नाते, बहुत दुख से मुझे ये कहना पढ़ रहा है कि पॉल्यूशन, स्मॉउग की वज़े से हमारे बच्चे इन सब खुशियों से वंचित हैं आज पॉल्यूशन और स्मॉग की वज़े से कई बार स्कूल की छुटियां कर दी जाती है, holidays डिकलेर कर दी जाती है तो क्या हमारी नेतिक जिम्मिवारी नहीं है कि हम पर्यावरण संरक्षन में, Environment Conservation में अपना योगदान दें, निश्चे ही जरूर है इसी के रूप में आज मैंने एक छोटा सा प्रयास किया मैंने आज अपने घर के पास कुछ लोगों को छोटे-छोटे पौधे गिफ्ट किये और उनको पर्यावरण संरक्षन का संदेश दिया साथ ही उनसे ही अपील करी कि वो अपने घर या आसपास की जो जगा है वहाँ पे इन सापलिंग्स को प्लांट करें और अपने पास में लोगों को जागरूप करें और इसके साथ साथ वो भी प्रोटसाहित करें बाकी लोगों को कि हम भी एक एक पौधा निश्चे ही आज लगाएं तो यही मेरी आपसे अपील है कि ऐसे छोटे छोटे प्रयास हम अपने जीवन में लाएं आज संकल्प लें कि कम से कम एक पौधा हम जरूर अपने आसपास अपने घर में या अपने नेबर होट में अपने पार्क में लगाएंगे और साथ ही साथ लोगों को एन्वार्मेंट कॉंजर्वेशन का संदेश भी देंगे सबको विश्व पर्यावरण डिवस की हार्डिक शुब कामना है और एक संकल्प हम जरूर लें कि सस्टेनेबल फ्यूचर, सस्टेनेबल अर्थ इस आवर रिस्पॉंसिबिलिटी लेट उस आल कॉंट्रिबूट तोर्स मेकिं इस प्लानेट मोर ग्रीनर और लेट जो जावर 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 रहुचर अन्विर्मन तो आवर फुचर जनररीशनेश्टा तो आवर जावर जावर्ट